कि हलो गाइज आज अभी इस वीडियो पर तीन ऐसे मीड़ चैप के बारे मैं आपके पास चर्चा करूंगा इस तीन मीड़ कैप में दो ऐसे मीड़ कैप कंपणीज हैं जो एकदम हाली की लिस्टिक है और इतना बहतरीन परफोर्मेंस कर रही हैं इतना उन्दा परफोर्में और मेरी मानिये आप इस तीनों स्टॉक को किसी भी पैरामिटर से आप इसे मतलब इग्नोर नहीं कर सकते हैं अगर आप एक अच्छे इंवेस्टर हैं आपको मीड़ कैप सिगमेंट में अगर पैसे लगाने चाहते हैं तो इससे बहतर तीन स्टॉक आपको नहीं मिलेंगे क किसी भी दिरिश्ट्री कौन से चाहे वो बिजनस मॉडल हो चाहे वो डिविडेंट हो चाहे वो फंडेमेंटल हो चाहे उसका चार्ट पेटन हो चाहे उसका ट्रेंड हो एवरिटिंग इस फाइन आपको किसी भी तरह की कोई टेंसन वाली बात नहीं नजर आएगी 625 पॉपुलर वीडियो है और बार्ट सबसे पर्सट वीडियो के बारे में चर्चा किया था एप्लीगेस्ट और लोगों ने इतना पसंद किया और 2400 से यह स्टॉक 2700 तक पहुँच गया पहला स्टॉक मैं बता रहा हूं तीनों जबर्जस्त कंपनिया हैं पूरी वीडियो देखके जाएगा लाइप चेंज कर सकता है यह सभी स्टॉक लासन एंट टूब्रो इंफो टेक लिमिटेट के बारे में बात कर रहा हूं एक टिस्क स्टॉक के ब सर्सकें बनाने के बाद लौस होता वह का पूरा जीम्मぐारी है क्योंकि मैं शर्वी स्टॉक सब्सक्रांव करता हूं पूर तरेइड करते हो और मैं इंवेस्टमेंट की बात करता हूं आप ट्रेइडिंग की बात करते हैं चलीए यह पहला भील मर्द दूसरा डिस्किलिमर, अपने financial advisor या फिर अपना प्रोपर एनलेसिस और अपना पूरा study complete करने के बाद stock पे मनिएगा मैं अपनी complete study के बाद आपके पास आता हूँ आप से discuss करता हूँ इसका मतलब यह नहीं कि मैं आपको सजेस्ट करता हूं इसा भी स्टॉक्स पर बाइन कीजिए लेकिन जितने भी स्टॉक्स लाता हूं गारेंटी के साथ दावे के साथ बहुत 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 कंपनी के बारे में क्या बता हूं लार्जेस्ट इंजिनिय के बारे में बात कर रहा हूं देखिए यह कंपणी यह आईटी सर्विसेज कंपणी है और यह कंपणी सर्विस क्या देती है इंसिट्यूट सच एज बैंकिंग फाइनन्स सर्विसेज ठीक है इंसोरेंस एनर्जी एंट्रोसेज इस कंजूमर पैकेस्ट गूड रिटेल फर्मसेटिकल्स, मेडिया ट्यूमें थाय एक थांटीक, कंजूमर एल्लेक्ट्रोनिक ओटमोटीब एनरोश पैस इतना जगों पर एंकि आई इजर्विसेज प्रवाइ जयती है इंकि आधिर ग्राइंटी सर्विसेज एजए फ्लीन Ian Car sú आउसोर्सिंग इंटर्प्राइज स्वेस्ट्राइज्स इंफरा स्ट्राइजमेंट सर्विसेंग इंफरा आपको क्या बता रहा हूँ ठीक है इसके बारे में मैं बात कर रहा हूं इनके जो क्लाइट से वेल लौन और इसे इंकुलूदिंग फॉर्टी नाइट नाइट अप बताईएगा आप कहां से डरने वाली बात है जब निप्टी फिप्टी ने सॉरी फॉर्चून 500 ग्लोबल इसके कस्टमर बेस्ट है इन कंपनी का वो बिलीब कर रहे हैं आप नहीं कर सकते हैं सवच के देखें पचास अजार करोड की मार्केट कैप एक लार्ज कैप के तरब जारी है कंपनी मिड कैप कंपनी 2700 पे मिल रहा 2400 पे मिल रहा था अपने बाई नहीं किया होगा कितने लोगों ने 2434 पे से स्टॉक को बाई किया हमारे स्टॉक की रिव्यू देखके आप एक बार हमें कमेंट किजेगा इससे हमें कुछ नहीं मिलेगा इससे हमें यहीं मिलेगा कि हमारे जो से उन लोगों को definitely profit हो रहा होगा ठीक है और यही मैं चाहता हूं मेरा काम है आपको profit दिलाना ठीक है return on capital employed return on equity sales growth dividend yield promoters holding super percentage कोई गिर्वी ने डेट-free company 2900 की intrinsic value थी जो की 200 रुपी अभी भी दूर है तो 2900 पे जाने के बाद यह stock फिर से profit book के criteria पे आ जाएगा तो आप थोड़ा सा wait and watch कीजिएगा अगर यह stock 2000 पे आपको मिल गया आप इसे छोड़ियेगा नहीं ऐसी कसम खालीजेगा मैं आपको कह रहा हूं कि यह सभी companies आपको आने वाले time में इस price पे नहीं दिखेगा देखि कि छे मिनट की coverage हो गई आपको मजा भी आ रहा होगा सुनने में लेकिन क्या करूं लोगों की पसंद नहीं है तो छोड़ा छोटा वीडियो बनाना पड़ता देखिए तीन सालों में कौन परसेंट का सीजिए और कौन स्टॉक देगा मुझे पता नहीं आप हम जरूद करके बताइए एक साल में 77 परसेंट तेज था तो यह चार-चार बार तीन तीन बार डूइडेंट भी पे करती है तो देख लिजेगा इस कंपनी को मैं आपको नेक्स कंपनी के बारे में बताता हूं साइथ दो ही स्टॉक किस पर रिव्यू हो जाए तीन का हो या ना हो तेकिन स्टॉक जिसके बारे में मैं बताऊंगा आप परीशी थे स्टॉक से जी अनना अदर देन आयर सीटी सी के बारे में बात कर रहा हूं इनके बिशनस का तो टक्कर दिने वाला कोई कंपनी नहीं है और मीड़काप सेग्मेंट पर आपने पैसे नहीं लगाए है या फिर आप आपने पैसे इस पर आया था आपने अप्लाई किया और लिस्टिंग इनकी दीन ही निकल गया है तो आपने बहुत बड़ी वेवकुपी की और अगर इस प्राइस पर चोड़ रहे हैं तो साइथ कहीं ने कहीं आने वाले पान से दस सालों के बाद में सायथ हम लोग पस्ता आ सकते हैं क्योंकि इनके पास स्यासी बिजनस मॉडल ऐसा फंडामेंटल कि साइथ कोई भी कंपनी इसको टक्कर नहीं देगी इसके सिगमेंट पर कोई दूसरी कंपनी है नहीं दा कंपनी वाज इंकॉर्परेटेटेड आज इंडियान रेल्वे कैटरिंग एंड टूरिज हो तो देखें बिजनस सिगमेंट जो है एक मिनिट बिजनस सिगमेंट जो है सेंट्रल पब्लिक सेख्टर एंटरपराइजिस यह पूरी गवर्मेंट अपेंडिया केंडर में इनका एड्मिस्टेसिं इंडियर्वे प्रॉबाइड दा कैटरिंग सर्विशस तु दा रेयल प्रवाइड करवाती है और पर मोटर्स की होल्डिंग तगड़ी इनके देखे बाइस तहीस हजार करोड की मार्केट क्या 87 परसेंट की सरकार की होल्डिंग से देखिए अभी सायद आया सेटी सी का सरकार ला सकती क्योंकि 25-30 परसेंट सेल की बात की जा रही है तो इस चीज को ध्यान पर रखते हुए स्टॉक पर बनिएगा और साइपी मौड पर खरिदने की कोसिस कीजिएगा ओफस अगर इस पर नीचे के प्राइस दीखने को मिले तो साइद स्टॉक वहां से करेक्ट हो सकता इसलिए इस पर तेजी नहीं आ रही है इस चीज पर कहीं कहीं नहीं सरकार का थोड़ा सबस्क् apr to बार बात नहीं है क्योंकि सभी जगों पर आप देख रहें, इस टेक बेचा जा रहा गुर्मेंट की सेक्टर पर तो ये भी पॉसेबल हो सकता अगर आपने नहीं देखा तो हमें कमेंट किजेगा मैं आपको कमेंट सेक्षन पर लिंक भेज दूंगा रिटर्ण एक्विटी चौालिस सेल्स ग्रोथ 14 डिविडेंट पेर स्टॉक पर मोडस किसी तरह को होई नहीं सकता डेट फिरी कंपनी ठीक है तो इस चीज को देख लिजेगा टूटल डेट फ्री कंपनी के बारे में मैं बात करता हूं कि बैलेंस रीट खराब नहीं करूंगा और अभी चलता हूं नेक्स स्टॉक को दिखा देता हूं वीडियो काफी लंबा हो जाएगा मैं दोई स्टॉक का रिब्यू करता हूं अगर दोनों स्टॉक को पसंद आया तो हमें कमेंट किजेगा मैं इसी सीरीज को मत भूलिए और आया सेटी से को आने वाले टाइम में साइद ये दोनों ही दोनों निप्टी-फिप्टी का हिस्सा बन जाए तो आप उस समय आप आस्चेज ना होईएगा क्योंकि कंपनी काम ही ऐसा कर दिए इन्वेस्टिमेंट करने से पहले अपने फाइनेंसिल वाद हमारे चानल विजिट करने के लिए थैंक यू